प्रद्धानमंत्री जी नमस्कार लखीमपूर खीरी में जो कुछ भी हुआ आज पूरा देश उसके चर्चा कर रहा है हर जे के यही बात हो रही है सब लोग कह रहे हैं कि पूरा सिस्टम उन निर्दोश किसानों के हत्यारों को बचाने की कोशिश कर रहा है मैं उसी संबंध में देश के लोगों की ओर से आप से आज बात करना चाहता हूँ अभी तक हत्यारों को गिरफतार क्यों नहीं किया गया आखिर क्या मजबूरी है उन्हें क्यों बचाया जा रहा है हत्यारों ने दिन दहाडे इतनी भीड के सामने किसानों को अपनी गाड़ी से कुचल दिया और फिर भी अभी तक हत्यारों की गिरफतारी नहीं हुई है उन्हें क्यों बचाया जा रहा है सरयाम इतनी भीड के सामने कोई इतने लोगों को रौधते हुए निकल जाए और पूरा सिस्टम उस हत्यारे के सामने नत्मस तक होके घुटने टेक के उसे बचाने में लग जाए ऐसा तो हिंदी फिल्मों में देखा करते थे प्रदानमंत्री जी आज हर देशवासी टीवी और सोशल मीडिया पे देख रहा है कि एक गाड़ी आई और किसानों को रौंद के चली गई जिस तरह से पूरी सरकार हत्यारों को बचाने में लगी है इस सबसे क्या संदेश दिया जा रहा है कि अगर आप कोई नेता हो या अमीर हो तो आप अपनी गाड़ी से किसी को भी कुचल सकते हो उस गाड़ी ने सिर्फ वहां मौजूद किसानों को नहीं कुचला बलकि इस देश के सभी किसानों को कुचला है इस देश के गरीबों को कुचला है ऐसा लगता है कि उस गाड़ी ने पूरी सरकार को ही कुचल दिया है पूरे सिस्टम को कुचल दिया है प्रधान मंत्री जी आज एक तरफ सरकार आजादी का अमरित महुतसव मना रही है और दूसरी तरफ जब विपक्ष के नेता मृतक किसानों के परिवार वालों से मिलने जा रहे हैं तो उन्हें जेल में डाला जा रहा है ये कौन सी अजादी का जशन है ऐसे तो अंग्रेज करते थे क्या इसलिए हमारे पूरवजों ने आजादी के लिए संघर्ष किया था कुर्बानिया दी थी आखिर वहां ऐसा क्या है जो छुपाया जा रहा है ऐसी क्या बात हो गई वहां ना किसी पत्रकार को पहुंचने दिया जा रहा ना किसानों को पहुँचने दिया जा रहा ना किसी वपक्ष के नेता को अज पूरा भारत जानना चाता है कि लखेंपुर में अखिर हुआ क्या था किसने गाड़ी चड़ाई क्यों चड़ाई सच्चाई जानना तो देश के लोगों का अधिकार है न पिछले एक साल से किसान बॉर्डर पे अपनी मांगों को लेके बैठे हैं छे सो से ज़्यादा किसानों की जान चली गई है वहाँ पे और आज किसानों पे गाड़ी चड़ा दी जाती है उन्हें कुचल के मार डाला जाता है और खीक किसानों से इतनी नफरत क्यों है किसानों ने क्या भी गाड़ाया आज सिस्टम के लोग कह रहे हैं कि उस गाड़ी में मंत्रीजी का बेटा था यह नहीं एक हफ़ते के बाद पूरा सिस्टम कहेगा वहां तो गाड़ी नहीं थी और उसके एक हफ़ते के बाद सारा सिस्टम कहने लगेगा यह वहां तो किसान ही नहीं थे सच यह है कि यहां सिर्फ नयाई नहीं है आज हर देशवासी नयाई की मांग कर रहा है फैसला आपको लेना अपधान मंत्री जी सारा देश चाहता है कि जिन लोगों पर हत्या का आरोप है उन्हें तुरंत गिरफ्तार किया जाए संबंदित मंत्री को आप क्याबिनेट से तुरंत बर्कार कि परिवारों से मिलें अपने परधान मंत्री से मिलके उनका मन हलका होगा नमस्का